नमस्कार सरावस्ति तक नियुट से नई सड़क पर बने बड़े गढ़े में गिरकर लोग हो रहे चोटहिल एकाउना तैसील छेत्र के मोहनीपूर में किशान चंगठनों ने सड़क पर धरना देकर सरकार के खिलाफ जमकर नारे बाजी की एकाउना के मोहनीपूर से पयागपूर जाने वाली सड़क पर काफी दिनों से जान लेवा गढ़धा बना हुआ है तमाम शिकायतों के बाद भी प्रशाशन ने कोई मरमत कारे नहीं करवाया और अंजान बना रहा जिसको लेकर इस्थानिये लोगों में आकरोज देखा जा रहा था लेकिन आज किसान यूनियन के कार करता उसी गठे के पास धरना देकर सड़क पर बैठ गए और सरकार के खिलाब जमकर नारे बाजी करने लगे किसान चंगठनों का कहना है कि इस गठे की वजह से आई दिन सड़क हाथ से होते रहते हैं कोई भी बड़ा वहन एकवना से पायागपुर की तरफ नहीं निकल पाता है उन्होंने कहा कि एक साल पहले इस सड़क का निर्मालकार कराया गया था और नाली बनाई गई थी जिसमें धंधली हुई है जमकर बंदरबाट किया गया है जो मैटेरियल निर्मालकारे में लगवाया गया था वह नकली था यहीं वजह है कि नई सड़क पर गढ़धा बन गया है ब्रहष्टा चार का प्रमार शामने है किसानों ने प्रशाषन को चेतावनी दी है कि अगर इस गढ़धे को जल्द ही भरा नहीं गया तो यहीं पर बैठ कर किसान संगठन अनिश्चित कालियन धर्ना देने के लिए मजबूर होंगे यह दो तीन महिनों से टूटी पड़ी है कई बार से सिकायद भी की गई लेकिन कोई कारवार ही नहीं की गई आज हम लोग धर्ने पर बढ़ गया है जब तक यह रोड सही नहीं किया जाएगा हम लोग धर्नास तल पर बैठे रहे हैं तो नहीं दिख रहे हैं इसके बारे मताइए कैसे टूट गई एक बरस पहले बनाई गई है उसके बाद टूट गया जगा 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 चूटता चला मैटेरियल लगाया गया है हाथ से तोड़ दो तो सब उजड़ जाता है साम तक नहीं बना नहीं पाटा गया तो हम कल आंदोलन करेंगे इसके लिए चक्का जाम करेंगे सुबा उन्होंने फिर कहा कि आप हथेली पर सरसो उगाना चाहते हैं हमने का कदाब नहीं वो प्रजाती ही है ऐसी आप तुरंट उसको रास्ता पटवा करके खोलिए अब यही रास्ता बन रहा है इसमें इन्होंने वो सरिया इसमें डाल दिया था हमने का उसको निकाली है क्योंकि वो सरिया अगर निकली रही तो किसी के गाड़ी में फस जाएगी उसकी गाड़ी एक्सिडेंट होगा या पंचर हो जाएगी इसलिए उसको निकलवाया गया है अभी पत्थर ये रोड़ा ला रहे हैं इसको पाटेंगे इसको रास्ता के लिए कितने दिन से समस्था बनी हुई है ये तो कई बरसों से पहले एक मीटर का गड़ा ये तूटा फिर इसके बाद में तूटा गया आज करीब तीन महीने से त किना कमिशन के नहीं चलती है इसलिए इस की दसाये हुई है आज कई जगा हाइबे टूटे है और ये मेन रोड है हमारे जिले के दियम और येस्टीम तो हमारे इतने निरलज्ज हैं ति वह बार बार इससे निकलते हैं लेकिन उनके निगाह में नहीं आता है कि हमारे पब् करेंगे मैं जो है हाइवे है हम उसको जाम करेंगे जबते के रास्ता किलियर नहीं होगा है हमारे यूट्यूब न्यू चैनल रावस्ती तक को लाइक शेयर वा सब्सक्राइब करें धन्यवाद